नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। aam aadmi party में संयोजक Arvind Kejriwal हैं, लेकिन सह संयोजक अभी तक कोई घोषित नहीं हुआ है। और जिस तरह से अब Arvind Kejriwal और सुनीता केजरीवाल ने रणनीति बनाई है, उसमें सूत्रों के हवाले से यह खबर आ रही है कि अब पार्टी की कमान सुनीता केजरीवाल को सौंप दी जाएगी, क्योंकि Arvind Kejriwal के जेल से बाहर आने के कोई भी चांस अब दिखाई नहीं दे रहे हैं। मामला हालांकि सुप्रीम कोर्ट में है। सुप्रीम कोर्ट में Arvind Kejriwal ने ईडी की गिरफ्तारी को चुनौती दी है, लेकिन कानूनों के जानकारों का कहना है कि जिस तरह से होशियारी Arvind Kejriwal दिखा रहे हैं कि जमानत याचिका ना लगाकर उन्होंने ईडी की गिरफ्तारी को चुनौती दी ताकि मामला लंबा खिंच सके और उनको इस लोकसभा चुनाव में लाभ मिल सके, अब उनकी ये चाल नाकाम होने वाली है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब ये कह दिया है कि ये जो मामला है, आपने ईडी की गिरफ्तारी को चुनौती दी है, ये लंबा चलेगा, इससे पहले हम आपकी जमानत पर बात करना चाहते हैं। अब इस मामले में एक तरफ यह मामला चल रहा है कोर्ट में, दूसरी तरफ मुद्दा यह है कि चुनाव है और इस चुनाव में पार्टी की कमान कौन संभाले, कौन यह तय करेगा कि किस सीट से कौन प्रत्याशी उतरेगा, कौन यह तय करेगा कि स्टार प्रचारक कौन होगा, कहां प्रचार करने के लिए कौन जाएगा। आपने पिछले दिनों गुजरात के स्टार प्रचारकों की aam aadmi party की जो सूची देखी, उसमें आपने देखा कि Arvind Kejriwal नंबर एक पर थे, तो नंबर दो पर सुनीता केजरीवाल। अब यह अपने आप में आश्चर्य की बात थी कि जो सुनीता केजरीवाल पर कोई भी पार्टी का पद नहीं है, वो नंबर दो पर अचानक कैसे आ गई। नंबर तीन पर भगवंत मान को रखा गया और जो संजय सिंह है, जो पूरे देश में घूम घूम कर आए दिन Modi को गालियां देते रहते हैं, उनका नंबर सात पर था। यानी पार्टी ने उनकी औकात दिखाते हुए यह कह दिया कि आप भले ही कितना चीख लो और चिल्ला रो, ये जो पार्टी है इस पर यदि Kejriwal के बाद, Arvind Kejriwal के बाद किसी का अधिकार है तो वो उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल है। ये हालांकि एक मुद्दा है कि भाई चलिए स्टार प्रचारकों की सूची है, गुजरात के लिए थी, हो सकता है वहां ये जारी कर दी, लेकिन अब दूसरी सूची जारी हुई है जो Delhi और हरियाणा के लिए हुई है, तो उसमें भी एक बार फिर से वो सूची में नंबर दो पर सुनीता केजरीवाल को रखा गया है। यानी पार्टी की तरफ से बिल्कुल तय, Arvind Kejriwal की तरफ से यह पूरी तरह से साफ कर दिया गया कि पार्टी का सह संयोजक पद यदि किसी को जाएगा, Arvind Kejriwal तो संयोजक रहने वाले हैं, आजीवन संयोजक रहने वाले हैं। और ताज्जुब की बात यह है, तानाशाह तानाशाह कहकर Modi को गाली देने वाली aam aadmi party, ये अपना संविधान इन पार्टी का देखिए कि ये अपने लिए कानून बना देते हैं कि पार्टी में पार्टी का संयोजक कोई भी दूसरा नहीं रहेगा, जब तक Kejriwal जीवित है Kejriwal ही संयोजक रहेंगे।
अब बात यह उठ रही है कि जब Kejriwal जेल में रहेंगे, क्योंकि मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन लगभग एक साल से बंद हैं, तो उनका अनुभव सोचते हुए यह माना जा रहा है कि Kejriwal भी जेल से तो बाहर आने से रहे। अब चुनाव का माहौल है, कौन पार्टी संभाले, ऐसे में पार्टी को संभालने के लिए कयास ही लगाए जा रहे थे कि संजय सिंह वो नेता होंगे जो पार्टी की कमान संभालेंगे और Delhi के मुख्यमंत्री भी वो हो सकते हैं। जेल से बाहर आने के बाद जिस तरह से संजय सिंह ने बड़े जोश खरोश के साथ जेल के बाहर भाषणबाजी की, रात में भाषण हुए, फिर अगले दिन स्वागत समारोह हुआ, ये सब कयास लगाए जा रहे थे। लेकिन पार्टी में बिल्कुल सीधा सीधा है कि aam aadmi party किसी भी एंगल से बाकी पार्टियों से अलग नहीं है। वो उसी परिवारवाद पर चल रही है जिस परिवारवाद पर Congress चली, उसी परिवारवाद को फॉलो कर रही है जिसको समाजवादी पार्टी ने फॉलो किया या आरजेडी ने फॉलो किया। वही Arvind Kejriwal जो परिवारवाद पर प्रहार करते थे, आज खुद परिवारवाद को बढ़ावा देते हुए अपनी पत्नी को आगे कर रहे हैं। प्लानिंग बिल्कुल साफ है कि ये जो चुनावी माहौल है इसमें मीडिया का कवरेज उनकी पत्नी को मिले, ना कि किसी अन्य नेता को। संजय सिंह कहां है, कहां प्रचार कर रहे हैं, कोई नहीं दिखा रहा। अब मीडिया को, हालांकि ये खबरें आती हैं कि Arvind Kejriwal ने बड़े मोटे-मोटे विज्ञापन देकर के, यानी करोड़ों रुपए का एक विज्ञापनों का पैकेज चैनलों को देकर के और चैनल वालों को हायर किया हुआ है, तो अब सारे कैमरे सुनीता केजरीवाल पर फोकस रहेंगे और सुनीता केजरीवाल को एक नेता के तौर पर प्रोजेक्ट किया जा रहा है। Delhi में रोड शो किए थे, उस रोड शो में आपने देखा aam aadmi party ने किस तरह से ताकत झोंकी थी। खबरें आ रही थी कि पैसे दे देकर लोगों को इकट्ठा किया गया है, क्योंकि Delhi की जनता अब aam aadmi party के लिए खुद के मन से तो आती नहीं है। तो यहां ये सब चीजें चल रही हैं। तो अब ये भी बात हो रही है कि जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है CM Arvind Kejriwal को लेकर के, क्या वो फाइल साइन कर सकते हैं, जेल से वो मुख्यमंत्री पद का कार्यालय चला सकते हैं कि नहीं चला सकते हैं। आज नहीं तो कल सुप्रीम कोर्ट से यह फैसला आना है और जिस दिन यह फैसला आएगा, सुप्रीम कोर्ट जिस दिन इस पे तय कर देगा, उस दिन Arvind Kejriwal को CM पद से इस्तीफा देना ही होगा। और इसी को बात को वो समझते हुए सुनीता केजरीवाल को लॉन्च कर रहे हैं, ताकि वो जो अभी तक बात ये उठ रही थी कि सुनीता केजरीवाल को तो कोई जानता नहीं है, कोई पहचानता नहीं है, पार्टी का कोई पद नहीं है, आप उसको कैसे ऐसा कर सकते हो जी CM रह जाए। Delhi में जो aam aadmi party के नेता हैं, यहां तक कि विधायक हैं, उनके अंदर से ये विरोध के स्वर फूटे थे और अंदर अंदर ये खबरें चल रही थी। आपको याद ही होगा, राजकुमार आनंद ने अभी पिछले ही दिनों इस्तीफा दे दिया और इस्तीफा इसी बात पे दिया। उन्होंने कहा कि मैं एक दलित हूं, दलित होते हुए मुझे ये जो मंत्रालय दिया गया, लेकिन कभी भी दलितों के लिए जब मैं कहां बात करने के लिए Kejriwal के पास गया तो उन्होंने बात करने से मना कर दिया, केवल दिखावे के लिए मुझे मंत्रालय दिया गया।
दलितों के हित के Delhi में कोई भी काम नहीं किए गए। दूसरा, उन्होंने कहा कि जो परिवारवादी बात चलती थी वो परिवारवादी बात और भ्रष्टाचार aam aadmi party में है और इसलिए मैंने पार्टी छोड़ना तय किया, मैं किसी अन्य पार्टी में नहीं जा रहा हूं। आप देख भी रहे हैं, जो लोग इनको ये कह करके संजय सिंह वगैरह बदनाम कर रहे थे कि राजकुमार आनंद BJP में चला जाएगा, BJP वालों ने डरा दिया है, ईडी सीबीआई से डरा रहे हैं, वो सारी बात झूठ साबित हुई। राजकुमार आनंद, चुनावी माहौल चल रहा है लेकिन इसके बावजूद भी BJP में वो शामिल नहीं हुए हैं, ना उनको BJP में किसी ने शामिल किया है। तो ये बिल्कुल बता रहा है कि पार्टी के अंदर आक्रोश चल रहा है। कई बड़े चेहरे aam aadmi party के, वो पंजाब के भी और Delhi के, वो पार्टी छोड़ चुके हैं, कई छोड़ने की तैयारी में। कई विधायकों की खबर आई है कि वो अब इस इंतजार में हैं कि आखिरकार Arvind Kejriwal करता क्या है। अगर वो अपनी पत्नी को CM के रूप में प्रोजेक्ट करके और नाम घोषित करेंगे, उसी दिन पार्टी के दो टुकड़े होना तय माना जा रहा है। लेकिन Arvind Kejriwal हैं, उनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने सभी विधायकों की कोई ना कोई ऐसी कमजोरी को पकड़ के रखा है कि जिसके कारण उनके विधायक खुल करके Kejriwal के विरोध में नहीं बोल पा रहे हैं। अब ये कयास है, अफवाह है या क्या है, लेकिन जो इन्होंने एफबीयू बनाया था, फीडबैक यूनिट, उसमें यह बताया जा रहा है कि जासूसी कराई गई थी विधायकों की और ऐसी कुछ जानकारियां इनके पास Kejriwal के हैं जिसके कारण उन विधायकों को कह दिया गया है कि अगर पार्टी छोड़कर गए तो पार्टी से तो निकाले ही जाओगे, विधायकी तो जाएगी ही जाएगी, आपका राजनीतिक कैरियर भी खत्म कर दिया जाएगा। अब इसके कारण से मुझे लग रहा है डर के कारण से कुछ लोग भले ही ना जा रहे हों, लेकिन एक बात तो तय है, आज नहीं तो कल Kejriwal को CM पद के लिए निर्णय करना पड़ेगा। तो अगर पत्नी घोषित होती है CM, तो ये कोई नई बात राजनीति में इस इंडी अलायंस के नेताओं में तो हमें दिख नहीं रही है, क्योंकि आप देखिए लालू प्रसाद यादव जब जेल गए उन्होंने अपनी पत्नी को सौंप दिया था यह पद, और सुनीता केजरीवाल तो भाई पढ़ी लिखी है। तो कुल मिलाकर के इसमें एक ही संदेश है इस सूची में कि संजय सिंह जो सबसे ज्यादा उछल रहे थे, जो अपने आप को मुख्यमंत्री के रूप में प्रोजेक्ट भी मीडिया के जरिए करवा रहे थे, जो अपने आप को पार्टी का संयोजक यानी पार्टी की कमान अब कौन संभालेगा, ये मीडिया में खबरें चलवा दी कि संजय सिंह ही वो नेता है जो पार्टी की कमान संभाल सकता है। तो संजय सिंह तो अब ये Arvind Kejriwal ने साइड कर दिया, क्योंकि ये जो फैसला है सुनीता केजरीवाल को स्टार प्रचारक के रूप में नंबर दो पर रखना, ये Arvind Kejriwal की इच्छा के बिना नहीं हो सकता। और ये सब अभी पिछले दिनों आप देखें कि Arvind Kejriwal के जो निजी सचिव है उनसे जेल में जाकर मिले थे, जो सारा काम ये देखते हैं, और सुनीता केजरीवाल भी जेल में जाकर मिली थी, आतिशी मार्लेना भी जेल में मिलने गई थी, संजय सिंह भी मिलकर आए हैं। लेकिन Arvind Kejriwal ने अपनी पत्नी से मिलकर जो फाइनल डिसीजन लिया उसके बाद ये सूची आई है जिसमें आतिशी मार्लेना और संजय सिंह का स्थान बहुत नीचे कर दिया गया है, ये बताने के लिए कि भाई यहां किसी के लिए जगह नहीं है, क्योंकि पार्टी का असल में इतना बड़ा एसेट है।
इतनी प्रॉपर्टी है, इतना पैसा है जो करोड़ों में है, और अभी पार्टी का खर्चा है। Arvind Kejriwal का जो सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है वो एक नहीं है, लाइन लगी हुई है, एक के बाद एक केस है और उन केसों में लाखों नहीं करोड़ों की फीस जाएगी। तो ये कह रहे हैं भाई पद को क्यों नहीं छोड़ रहे हैं? इसीलिए नहीं छोड़ रहे क्योंकि अगर पद छोड़ दिया तो जेब से ये वकीलों की फीस देनी पड़ेगी। आज की डेट में पार्टी की तरफ से चंदा जा रहा है, मतलब पार्टी फीस दे रही है। तो इस तरह की चीजें देखने को मिल रही हैं। बहरहाल इस सूची के बाद एक चर्चा तो बिल्कुल आ, सब जगह चली रही है कि Arvind Kejriwal ने यह मैसेज दे ही दिया कि भाई मेरे बाद यदि कोई पार्टी का बड़ा नेता है, पार्टी का संयोजक मान लो, वो है सुनीता केजरीवाल। हरियाणा में, Delhi में सुनीता केजरीवाल क्या कमाल कर पाएगी, क्या वो aam aadmi party के लिए वोट बटोर पाएगी, ये तो दिखता ही नहीं है। क्योंकि हरियाणा की तो बात ही छोड़ दो, जो Delhi में ये कहते हैं कि हमने बहुत बढ़िया स्कूल बनाए, बहुत स्वास्थ्य की सेवा अच्छी दे दी, वर्ल्ड क्लास दे दी, ये सब फ्लॉप हो गया। Delhi की जनता के अंदर इनकी पोल खुल चुकी है और इसके कारण से Delhi का कोई व्यक्ति इनके लिए निकलकर नहीं आ रहा है। हरियाणा में तो कोई आधार है ही नहीं, तो किसी की दाल गलनी नहीं। Delhi की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है और aam aadmi party केवल जो अभी ये सब भागदौड़ कर रही है, ये जो चल रहा है, आप देखें सुनीता केजरीवाल हेलीकॉप्टर से गई हैं प्रचार करने के लिए गुजरात में। ये हेलीकॉप्टर भी लाखों रुपए में घंटों के हिसाब से किराए पे मिलता है, तो सवाल ये उठता है कि इतना पैसा इनके पास कहां से आ रहा है? इसका मतलब कहीं पीछे से फंड हो रहा है और इसीलिए बस ये सब चल रहा है। बहरहाल सुनीता केजरीवाल को अब आगे ला करके Kejriwal ने एक मैसेज aam aadmi party के जो जितने कार्यकर्ता और पदाधिकारी हैं उनके अंदर एक संदेश दे दिया कि आपको कुछ ही भी समस्या है, कोई टिकट लेना है, कोई बात करनी है तो मेरे बाद सुनीता केजरीवाल से बात करिए। और ये अंदर की खबरें आ रही हैं कि सुनीता केजरीवाल ने पूरी तरह पार्टी की कमान संभाल रखी है, वो ही सारा कुछ तय करती है कि कहां कौन प्रचार के लिए जाएगा, किसको क्या टिकट मिलेगा, सारे फैसले आज की डेट में सुनीता केजरीवाल ले रही है। बेशक उनको किसी पद पर अभी घोषित नहीं किया गया है, अभी कोई पोस्ट उनको नहीं दी गई है, क्योंकि Arvind Kejriwal जानता है कि यदि पद की घोषणा अभी कर दी गई, चाहे CM चाहे संयोजक, तो अभी चुनाव के माहौल में विद्रोह हो सकता है और इसलिए लोकसभा चुनाव के तत्काल बाद ये पक्का होना है। और तब तक Arvind Kejriwal चाहते हैं कि कोर्ट का मामला तब तक लटकता रहे और ये डेढ़ महीना जो बचा है लगभग, वो चाहते हैं कि ये डेढ़ महीना ऐसे ही खिंच जाए कोर्ट में। और इसीलिए आप देखें कि कोर्ट ने भी ये कहा है कि ये जानबूझकर केस को लटका रहे हैं। तो ये, ये Arvind Kejriwal अच्छे से समझ रहे हैं कि ये चुनावी माहौल में जो इनको लाभ है वो ले लेना है पूरी तरह से बेचारा बन करके। और सुनीता केजरीवाल के भाषण आप देखेंगे, हमेशा यही बोलती हैं, मेरे पति को जेल में डाल दिया है, मेरे पति को वहां दवाइयां नहीं दी जा रही हैं, मेरे पति की हत्या का षड्यंत्र रचा जा रहा है। यानी एक बेचारगी प्रकट करके जनता की सहानुभूति बटोरना, इसके लिए सुनीता केजरीवाल को पूरा ट्रेंड किया गया है कि आपको मुस्कुराना नहीं है, हंसना नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं करनी है। तो आप जितनी फोटो देखेंगे, उनकी वीडियो आप देखेंगे, आपको लगेगा बहुत ही बेचारी दुखी महिला है। तो दुखी तो खैर है, पति जेल में है, लेकिन कुल मिलाकर नाटक नौटंकी में भी ये माहिर लोग हैं। अब जनता बताएगी, इनको ये दिखाएगी, जो ये कह रहे हैं Modi जी डर गए, Modi जी किससे डरे हैं और कौन Modi से डरा है, ये जनता बताएगी। चार तारीख को इसका फैसला होगा। आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।